दोस्तों, अपने गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, यहाँ पर टाइप करिए Yogendra Sahu classes, Yogendra Sahu classes. इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। इस ऐप में आप सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी बहुत ही लो कॉस्ट में कर सकते हैं, साथ ही फ्री टेस्ट सीरीज भी दिला सकते हैं। खास करके ये ऐप सीजी स्टेट के जॉब्स के लिए बनाया गया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu online classes में। मेरे क्लासेस ऑफलाइन अटेंड करने के लिए या फिर पेड ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने के लिए कांटेक्ट करें eight double seven zero one two three six eight seven पर।
Hello friends, welcome to Yogendra Sahu online classes. Last video में हमने न वर्ड के कुछ विलोम शब्द कवर किए थे, आज उससे आगे का देखेंगे, ठीक है। देखिए, पहला है निषिद्ध। निषिद्ध का विलोम होगा विहित। निषिद्ध होता है मतलब किसी चीज़ का विरोध, मतलब निषेध करना, ठीक है, विरोध ना होकर निषेध, निषेध करना, ठीक है। और उसी प्रकार है विहित मतलब उचित। निषिद्ध मतलब वह हमारे लिए उचित नहीं है, अनुचित बोल सकते हैं, ठीक है। और विहित मतलब हमारे लिए जो उचित है, ठीक। निंदा मतलब किसी की बुराई करना, ठीक। स्तुति मतलब भगवान की आ, नाम जपना, ठीक है, ऐसा आप रिलेट कर सकते हैं। निंदा तो पता है किसी की बुराई करना, और स्तुति मतलब आ, एक तो भगवान से भी रिलेटेड कर सकते हैं, और स्तुति मतलब किसी चीज़ का स्मरण करना, ये भी कह सकते हैं, ठीक है। निरर्थक और सार्थक। निरर्थक मतलब होता है आ, बेकार, वेस्ट, ठीक है। और उसी का अपोजिट हो जाएगा सार्थक, मतलब इसका एक अर्थ है, ठीक है, मतलब सा अर्थ, अर्थ समेत, ठीक। तो ये पूछा भी गया है, देखिए। निरक्षर का अपोजिट होगा साक्षर। निरक्षर जो होता है जो अनपढ़ हो, साक्षर मतलब पढ़ा लिखा। निष्काम का क्या होगा? सकाम। निष्काम मतलब बिना काम के, सकाम मतलब काम समेत, ठीक है। जहाँ पे स लगा है ना, स के आगे जो भी देखिए सार्थक हो गया, सकाम हो गया, ठीक है। तो ये ये काम सहित, ठीक, ये होता है, ठीक। हमने ऊपर देखा था सकर्मक मतलब कर्म सहित, ठीक। निष्फल मतलब सफल, निष्फल का अपोजिट हो जाएगा सफल, ठीक है।
नेक्स्ट है नेकी। नेकी का अपोजिट है बदी, ठीक? नेकी का अपोजिट हो जाता है बदी, ठीक है? अब देखिए नैतिक नैतिक मतलब एक आ, एक दिनचर्या समझ लीजिए, एक रूटीन, नैतिक आचरण बोलते हैं ना, वैसे ही उसका अपोजिट होता है अनैतिक, ठीक है? नश्वर जो जो नष्ट हो जाता है, हो सक हो सकता है, और अनश्वर या शाश्वत जो नष्ट नहीं होता। नित्य अनित्य, ठीक है, नित्य जो सदैव, नित्य का अर्थ होता है सदैव, ठीक, और अनित्य लगा देंगे तो उसका अपोजिट हो जाएगा। आयात निर्यात ये पता होगा। निश्चय अनिश्चय या फिर संदेह, ठीक। निंद्य और उसका अपोजिट होगा वंद्य। निंद्य मतलब निंदा करने योग्य, जैसे यहाँ पे हमने निंदा देखा था ना, वैसे ही है ये निंद्य है, निंदा से ही बना है। निंद्य मतलब निंदा करने योग्य और वंद्य मतलब वंदना करने योग्य, ठीक है। वंदना हम किसका करते हैं? ईश्वर का, ठीक। तो वंदना करने योग्य को क्या कहेंगे? वंद्य या स्तुत्य। यहाँ पे हमने देखा था स्तुति, निंदा का अपोजिट, वैसे ही निंद्य हो गया तो वह स्तुत्य हो गया, ठीक है। अब देखिए न्यून, न्यून मतलब कम होता है और अधिक उसका अपोजिट हो जाएगा अधिक, ठीक है। वैसे ही न्यूनतम का अधिकतम, ठीक है, यहाँ पे तम लगा है तो यहाँ पे भी तम लगा दिए, ठीक। नैसर्गिक का अपोजिट होगा कृत्रिम, ठीक है। नैसर्गिक मतलब होता है प्राकृतिक, ठीक, याद रखिएगा, लिख भी लीजिएगा, प्राकृतिक। और कृत्रिम मतलब होता है आर्टिफिशियल, ठीक है, जो मानव द्वारा निर्मित होता है, ठीक है, मानव निर्मित, ठीक, उसे कृत्रिम कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट है निर्भयता। निर्भयता का अपोजिट होगा भयता, ठीक है। निर्भय मतलब जिसे बिल्कुल भी डर नहीं हो और भयता मतलब डर समेत। निर्भय सब है, ठीक, निर्भय मतलब जिसमें भय नहीं है और सब है मतलब जिसमें भय हो, भय सहित। मैंने बताया था ना, स जिसके साथ जुड़ जाता है वो उसके समेत हो जाता है, ठीक है। वैसे ही निर्दय सदय, ठीक। निकृष्ट उत्कृष्ट, ठीक है। निकृष्ट मतलब जो बेकार है और उत्कृष्ट मतलब है जो बहुत अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक, क्या हो जाएगा वो उत्कृष्ट, ठीक। नगण्य और गण्य। नगण्य मतलब कुछ नहीं, शून्य, ये भी कहते हैं, ठीक है। और गण्य मतलब जो गणना करने योग्य हो, ठीक है। तो नगण्य का अपोजिट हो जाएगा गण्य। नवीन मतलब नया और प्राचीन मतलब होता है पुराना, ठीक। अब देखिए निर्धन, निर्धन का अपोजिट क्या हो जाएगा? धनाढ्य, ठीक है, या धनी भी बोल सकते हैं, ठीक।
आगे देखते हैं, पठित, पठित का क्या हो जाएगा? अपठित, ठीक है। पठित मतलब जो पढ़ने योग्य हो, अपठित जो पढ़ने योग्य नहीं हो। उत्थान का होगा पतन। परतंत्र क्या हो जाएगा? दूसरे का तंत्र, और स्वतंत्र मतलब स्वयं का तंत्र मतलब शासन, ठीक है। पराधीन मतलब दूसरों के अधीन, तो अपोजिट हो जाएगा स्वाधीन मतलब स्वयं के अधीन, है ना। मैंने बताया था ये परुष कठोर, उसका अपोजिट हो जाएगा कोमल, ठीक है। परुष जैसे पुरुष का हम मात्रा हटा दिए तो वो क्या हो जाएगा? परुष। परुष का मतलब होता है कठोर, कठोर का अपोजिट हो जाएगा कोमल, ठीक। पंडित का अपोजिट है मूर्ख। पंडित को बहुत ज्ञानी समझा जाता है ना, इसीलिए उसके अपोजिट क्या लिखा गया है? मूर्ख, ठीक है। परमार्थ या परार्थ मतलब दूसरों के, दूसरों के अर्थ के लिए करते हैं, ठीक है, मतलब दूसरों की भलाई के लिए, ठीक है, परमार्थ। और स्वार्थ मतलब स्वयं का, स्वयं सिद्धि जो देखते हैं, ठीक है, स्वयं की भलाई देखते हैं। पवित्र का तो पता होगा, अपवित्र। पाश्चात्य पौवार्त्य, पौर्वार्त्य, ठीक है। पाश्चात्य मतलब होता है, पाश्चात्य मतलब होता है जो जैसे आधुनिक, ठीक है, आधुनिक। पाश्चात्य मतलब जैसे हो गया, जैसे अगर हमने बोला कि पाश्चात्य संस्कृति को ग्रहण कर रहे हैं मतलब आधुनिक संस्कृति, ठीक है, दूसरे विदेशी संस्कृति, ये ये हो जाएगा, ठीक है। और पौर्वात्य मतलब प्राचीन हो जाएगा, उसका अपोजिट। पैनी, पैनी का अपोजिट है भोथरा, ठीक है। पैनी, पैनी मतलब नुकीला होता है, ठीक है, नुकीला, और उसका अपोजिट होगा भोथरा। पूर्ववर्ती तो परवर्ती, ठीक है, पूर्व मतलब पुराना वाला और परवर्ती मतलब आगे आने वाला, ठीक है। अग्रगामी तो पश्चगामी, अग्रगामी मतलब आगे, आगे का, और पश्चगामी मतलब पीछे वाला, ठीक। प्रातः और सायंकाल, प्रजा तो राजा, ठीक है, प्रजा के अपोजिट राजा। प्रशंसा निंदा, ठीक है, निंदा का हमने स्तुति भी देखा था। प्राकृतिक कृत्रिम, इसका हमने क्या देखा था? नैसर्गिक और कृत्रिम, है ना, ठीक, वही है। आगे देखते हैं, प्रमुख के क्या हो जाएगा? प्रमुख जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो सामान्य है, तो प्रमुख का अपोजिट सामान्य। प्रसन्न अप्रसन्न। प्रत्यक्ष मतलब आंखों के सामने, ठीक है, मतलब सामने, सामने समझ लीजिए प्रत्यक्ष। और परोक्ष मतलब पीछे, ठीक है, पीठ के पीछे समझ लीजिए, ठीक। पदोन्नति मतलब पद में उन्नति, मतलब उसको प्रमोशन हुआ है। और जो डिमोशन होता है ना उसे पदावनति कहते हैं। अवनति मतलब ना पतन होता है, ठीक है। उन्नति मतलब उत्थान होता है, वैसे ही अवनति मतलब पतन होता है, उसमें पद को बस जोड़ दिए हैं, ठीक।
अब देखिए, प्राच्य और पाश्चात्य। प्राच्य मतलब होता है प्राचीन, हमने अभी और देखा था ना पाश्चात्य और पौर्वार्य, पौर्वार्त्य, ठीक है, यहाँ पे देखा था। पाश्चात्य मतलब होता है नवीन जो संस्कृति है वो, और प्राच्य मतलब होता है प्राचीन, ठीक है, ये याद रखिएगा। प्रारंभ का हो जाएगा अंत, प्रकाश का क्या हो जाएगा तिमिर, अंधकार, ठीक है, यहाँ पे आलोक भी आ सकता है, ठीक, प्रकाश आलोक का होगा तिमिर अंधकार। प्रासंगिक अप्रासंगिक, ठीक, या बेतुका। प्रासंगिक मतलब जिसका कोई अर्थ है, है ना, मतलब यहाँ पे ये प्रासंगिक है मतलब इसका कोई अर्थ निकल रहा है, तो उसका अपोजिट होगा अप्रासंगिक या बेतुका, जिसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा, ठीक। प्रफुल्ल मतलब खुशी, ठीक है, खुशी या एक हैप्पी वाला मूड आप कर सकते हैं। और ग्लान, ग्लानी समझते हैं ना, गिल्टी फील होता है, वही है, ठीक है। प्रफुल्ल का उल्टा होगा गिल्टी या ग्लान, याद रखिएगा, ठीक है। प्रफुल्ल का उल्टा क्या होगा, गिल्टी, ऐसे याद रखिएगा, ठीक। पश्च का होगा अग्र, अग्रगामी पश्चगामी हमने देखा था अभी। पिछला का होगा अगला, पाप का होगा पुण्य, ठीक, ये तो इजी है। अब देखिए बंजर, बंजर मतलब जिस भूमि पर खेती नहीं होती, ठीक है, उसे बंजर कहते हैं। उर्वर मतलब हरी भरी भूमि, ठीक है, जहाँ बहुत सारी फसल होती है। बंध्या मतलब ऐसे ही समझ लीजिए, बंजर भूमि समझ लीजिए। और उर्वरा जहाँ बहुत सारी खेती होती है, ठीक, बंध्या बंजर दोनों एक ही हैं। बलवान मतलब बहुत ताकतवर, निर्बल जो जिसके पास बल नहीं है, ठीक। बंधन से मुक्ति, बंधन मुक्ति, ठीक, अपोजिट हो गया। बहादुर डरपोक, बहिष्कार स्वीकार, हम इसका बहिष्कार करते हैं, हम इसे स्वीकार करते हैं, ठीक। बर्बर सभ्य, सभ्य मतलब एक बोलते हैं ना ये सभ्य समाज, और एक बर्बर मतलब, मतलब एक समझ गया ना, बर्बरता वाला है ना, जो अस्त व्यस्त हो, ठीक है। बढ़िया का क्या हो जाएगा, घटिया। बहुतायत कमी, बहुतायत मतलब बहुत अधिक है उसके पास, तो अब उसका अपोजिट हो जाएगा कमी। बाढ़ का क्या हो जाएगा, सूखा, ठीक है, कहीं बाढ़ आता है तो कहीं सूखा, ठीक। देखिए बुद्धि, बुद्धि मतलब जानते हैं बुद्धि सबके पास होती है, और कुबुद्धि मतलब बुद्धि, इसको सबुद्धि भी बोल सकते हैं, मतलब अपनी बुद्धि का प्रयोग करना। कुबुद्धि मतलब बुरा, बुरा बुद्धि समझ लीजिए, ठीक है। अब देखिए भीरू, भीर, भीर और भीरू दोनों का मतलब होता है डरपोक, ठीक है, क्या होता है, डरपोक, ठीक। और निर्भीक मतलब निर्भय, मतलब जो इसमें डर नहीं है, ठीक, निर्भीक, ठीक। तो भीरू का अपोजिट हो जाएगा निर्भीक। आपको इसका मीनिंग पता होगा ना, तो आप इसका विलोम शब्द आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है।
अब देखिए भद्र, भद्र मतलब सिंपल वर्ड हो गया और उसके सामने अभद्र क्या हो जाएगा? दुष्ट, ठीक। भाग्य, दुर्भाग्य बोलते हैं ना, अभाग्य नहीं बोलते हैं ना, मेरा दुर्भाग्य था ऐसा बोलते हैं, ठीक। भावी, अतीत, भावी मतलब होता है भविष्य में घटने होना और अतीत जो होता है पास्ट में घटित, ठीक है, पास्ट में, ठीक। भारी का हो जाएगा हल्का। भौतिक, आध्यात्मिक, भौतिक मतलब जो भौतिक जगत से संबंधित, यही लोक से संबंधित, और आध्यात्मिक मतलब अध्यात्म से संबंधित, धर्म से संबंधित, ठीक। भूत का क्या हो जाएगा? भविष्य, ठीक। वैसे ही अतीत भी भूत ही है और भावी क्या है? भविष्य है, ठीक। ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक। भीषण का क्या हो जाएगा? सौम्य, ठीक है, भीषण का सौम्य। भीड़ तो एकांत, ठीक है, जहाँ भीड़ भाड़ उसका अपोजिट हो जाएगा एकांत। भोला, कोई भोला होता है तो कोई एकदम चालाक होता है, ठीक है। और भय का अपोजिट हो जाएगा निर्भय, मतलब भय जिसको भय हो और निर्भय जिसे भय नहीं हो या अभय, ठीक। यहाँ पे सब है ऐसा नहीं होगा, सिर्फ भय एक वर्ड है, ठीक, भय। अब देखिए मंथर, मंथर का अपोजिट है क्षिप्र, ठीक है, मंथर का अपोजिट है क्षिप्र, इसे आप याद कर लीजिए, ऐसे ही रट लीजिए, ठीक। इसे आप ऐसे मंछी, मच्छी भी याद रख सकते हैं, ठीक है, मंछी, मंथर का अपोजिट हो जाएगा क्षिप्र। मग्न का क्या हो जाएगा? दुखी या ऊपर, ठीक है, जैसे मग्न बोलते हैं ना, आ, किसी अप, अपने ही उम, काम में मग्न है, है ना, उसका अपोजिट हो जाएगा ऊपर या दुखी, ठीक। मंद का हो जाएगा तीव्र। ममता का निष्ठुरता, ममता जो समझते हैं, ममता मतलब निष्ठुरता मतलब कटुता। महात्मा तो दुरात्मा, ठीक है, कोई कोई आत्मा जो महान होती है, महान कार्य करते हैं, ठीक है, जैस-, जैसे हमने महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दिया गया है, वैसे ही दुरात्मा होते हैं जो बहुत ही गं-, गंदे काम करते हैं, तो उसे उन्हें दुरात्मा कहते हैं। महिमा, महिमा किसी के महिमा गुणगान करते हैं, वैसे ही लघिमा, ठीक है, उसका अपोजिट है महिमा का लघिमा। महान, महान का क्या हो जाएगा? शूद्र, ठीक है, महान का क्या हो जाएगा? शूद्र। वैसे ही महीन, महीन मतलब होता है बहुत बारीक, एकदम महीन, जैसे कोई, उम, टुकड़ा हो गया ना किसी भी, उम, रेत, रेत का टुकड़ा एकदम महीन होता है, ठीक, और उसका अपोजिट हो जाएगा मोटा, ठीक। मूढ़, मूढ़ मतलब होता है अज्ञानी, ठीक है, मूढ़ मतलब होता है अज्ञानी या मूर्ख, उसका अपोजिट हो जाएगा ज्ञानी।
नीचे दिया है मूर्ख का बुद्धिमान, ये तो पता ही है। मित्र, शत्रु, मुख, प्रतिमुख या पृष्ठ। मुख का आप पृष्ठ भी कर सकते हैं क्योंकि मुख सामने होता है, सामने की ओर, पीठ पीछे की ओर, ठीक है। मृदु, कठोर, ठीक है, मृदु या सौम्य भी होता है, ठीक है, कठोर या रुष्ट भी, ठीक है, रुष्ट, ठीक है, रुष्ट, ठीक। मृदुल यानी भी कोमल होता है और कठोर तो कठोर है। मधुर, कटु, मधुर वचन, कटु वचन। मूक जो कुछ नहीं बोलता। वाचाल, बातूनी जो बहुत बात करता है, ठीक है, उसे वाचाल कहते हैं। देखिए मनुज, दनुज, मनुज का अपोजिट होगा दनुज, ठीक है। यहाँ पे अनुज और वो अग्रज वाला नहीं है, ठीक है, मनुज है और दनुज है। मिलन या मिलना, बिछोह या बिछुड़ना, मतलब मिलन मतलब आज हम मिलने वाले हैं, दो लोग आज मिलने वाले हैं तो मिलन हुआ उनका, ठीक है। और अगर वही बिछड़ने वाले हैं, अगर एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ठीक है, दो लोग हैं एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो उनका क्या हो रहा है, बिछोह हो रहा है, ठीक है। मुनाफा क्या हो जाएगा, नुकसान, ठीक है, तो इजी है। मेहनती, कोई मेहनती है तो कोई होता है बहुत आलसी। मितव्ययी, अपव्ययी, मितव्ययी बहुत कम खर्च करने वाला, ठीक है, अल्प खर्च करने वाला, अल्पव्ययी भी कहते हैं। और अपव्ययी मतलब अधिक खर्च करने वाला, अपव्यय, ठीक है, अधिक खर्च करना। मुख्य और गौण हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था, मुख्य और गौण के बारे में। मुख्य जो मेन फसल होता है और गौण उसकी सहायक, ठीक। मूल्यवान और मूल्यहीन, मूल्यवान मतलब कीमती, मूल्यहीन मतलब सस्ता, ठीक है। मलिन मतलब गंदा, निर्मल स्वच्छ। मेहमान जो जिनका हम आदर सत्कार करते हैं, और मेजबान जो आदर सत्कार करता है, ठीक है। ये घर है तो यहाँ कुछ गेस्ट हैं तो ये कहलाएंगे मेहमान, और जो घर के अंदर है वो कौन है, मेजबान, ठीक है, इसे याद रखिएगा। मिलित, ठीक है, मिलित का अपोजिट होगा उन्मिलित, ठीक है, मिलित मतलब मिलकर होगा और उन्मिलित उसका अपोजिट है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा, पूछा भी गया है। अब देखिए योग, योग का अपोजिट होगा वियोग। योग मतलब होता है जोड़ना, मतलब दो शब्दों को या किसी भी वर्डों को जोड़ना, ठीक है, अंकों को जोड़ना। वियोग मतलब अलग करना, ठीक है, अलग अलग कर देना। योग्य अयोग्य, तुम इसके योग्य हो, तुम अयोग्य हो। यथार्थ कल्पित, मतलब यथार्थ जो वास्तव में है और कल्पित जो कल्पना है हमारी, ठीक है, वही होता है कल्पित, और यथार्थ जो वास्तविक है, ठीक है। यश का हो जाएगा अपयश, ठीक, इजी है ये।
आगे देखिए, राग, राग का हमने देखा था, राग द्वेष या विराग होगा। रुदन, रुदन मतलब रोना, है ना, जो फूट फूट के रोते हैं, है ना, बच्चे लोग क्या है, नहीं मुझे ये चाहिए, ये वो, ऐसा रोते हैं, ठीक है, उसका उसे कहते हैं रुदन। रुदन का अपोजिट होगा हास्य। रुग्ण, रुग्ण का अपोजिट होगा स्वस्थ, ठीक है। रुग्ण मतलब ये होता है इसका एक बीमार समझ लीजिए, ठीक है, ठीक है, बीमारी, ठीक है, पर ऐसा नहीं बोल सकते कि वह व्यक्ति रुग्ण है, ठीक है, ये रुग्ण एक अलग सेंस में बोला जाता है, उसका अपोजिट है स्वस्थ। रंगीन, रंगीन का क्या हो जाएगा, रंगहीन, ठीक। नेक्स्ट है ललित या सुरूप। ललित या सुरूप मतलब ललित मतलब अच्छा या सुरूप हो जाएगा, ठीक है, उसका अपोजिट हो जाएगा कुरूप, ठीक, जिसका पास रूप नहीं है, जिसके पास रूप है सुरूप। लाभ का हो जाएगा हानि, लिखित का हो जाएगा अलिखित, लौकिक का हो जाएगा अलौकिक या दिव्य या पारलौकिक, तीनों याद रखिएगा, कुछ भी दे सकता है, ठीक है। लौकिक का हो जाएगा अलौकिक या फिर दिव्य या पारलौकिक, ठीक। लौकिक मतलब क्या हो जाता है, इस लोक से, ठीक है, इस लोक में, लौकिक का हो जाएगा इस लोक में, अलौकिक दूसरे लोक, लोक से, ठीक है। लाघव गौरव हमने पीछे भी देखा था ये प्रीवियस वीडियो में, लाघव का अपोजिट होता है गौरव, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया, बहुत बार पूछा गया है। आगे वाद का हो जाएगा विवाद, वाद होता है या फिर विवाद होता है, ठीक। विराम अविराम, विराम का हो जाएगा अविराम। विधि निषेध, ठीक है, विधि मतलब होता है कानून, ठीक है, और उसका निषेध, कानून अगर बना है तो उसका पालन नहीं करे या उसका अपोजिट हो जाएगा तो निषेध होगा, ठीक है। विधवा, विधवा मतलब समझते हैं सधवा मतलब जो पति पत्नी मतलब जिसका पति जीवित है, ठीक है, उसे सधवा कहते हैं, ठीक, जिसकी पत्नी जीवित है, सॉरी, उसे सधवा कहते हैं, ठीक। विपन्न संपन्न, विपन्न मतलब होता है गरीब, ठीक है, जिसके पास कुछ संपत्ति नहीं है, ठीक है, एक हिसाब से गरीब बोल सकते हैं। विपन्न और संपन्न मतलब धनी, ठीक, तो विपन्न मतलब गरीब और संपन्न मतलब धनी। विरक्त, विरक्त आसक्त या अनुरक्त, ठीक है, विरक्त का अपोजिट हो जाएगा आसक्त या अनुरक्त, ठीक है। विनीत, विनीत का अपोजिट है उद्दंड या दुर्विनीत, ठीक है। विनीत मतलब होता है एक आग्रह करना, ठीक है, और दुर्विनीत मतलब उसका अपोजिट हो गया, आग्रह का अपोजिट समझ लीजिए, और उद्दंड, ठीक।
वियोग का होगा संयोग। अब वियोग, योग का भी वियोग होता है, ठीक है, और वियोग का भी संयोग होता है, ठीक, अपोजिट। विलंब तो अविलंब, वह विलंब से आया तो अविलंब, ठीक है, अपोजिट हो जाएगा। विशिष्ट का हो जाएगा सामान्य, ये तो इजी है, विशिष्ट सामान्य साधारण। विस्तार का हो जाएगा संक्षेप। अब अपने क्वेश्चन देखते होंगे तो इसे विस्तार पूर्वक समझाइए, मतलब पाँच छः लाइन में, और इसे संक्षेप में समझाइए, मतलब एक लाइन में, ठीक है। वैसे ही विस्तृत और संक्षिप्त, विस्तृत रूप से संक्षिप्त रूप से, विस्तृत मतलब पूरा फैला के और संक्षिप्त मतलब एक लाइन में, वन लाइनर। वृद्धि मतलब उन्नति, हरास मतलब पतन, ठीक है, अपोजिट हो जाएगा। वैतनिक मतलब वेतन जो पाता हो, अवैतनिक जो नहीं पाता हो, ठीक है। विश्लेषण संश्लेषण, ठीक है, किसी चीज़ का विश्लेषण होता है उसके अपोजिट होता है संश्लेषण, ठीक है। विपुल का अपोजिट होता है स्वल्प, विपुल का अपोजिट है स्वल्प, ठीक है। व्यक्ति का अपोजिट है समाज, ठीक है, व्यक्ति अकेला होता है और समाज क्या है, व्यक्तियों से मिलकर बना होता है, ठीक है, तो व्यक्ति का अपोजिट हो गया समाज। वैसे ही व्यक्तिगत का अपोजिट हो जाएगा सामाजिक, ठीक है, व्यक्तिगत का अपोजिट है सामाजिक, और व्यक्तिक का हो जाएगा निर्व्यक्तिक, ठीक है। व्यक्तिक को याद रखिएगा, व्यक्तिगत व्यक्ति, ये तो समाज और सामाजिक हो गया, ठीक है, बट व्यक्तिक का अगर पूछा जाए तो वह होगा निर्व्यक्तिक, ठीक है। वैमनस्य, वैमनस्य मतलब वो मानव से संबंधित है, ये सौमनस्य, ठीक है, वैमनस्य का अपोजिट हो जाएगा सौमनस्य, ध्यान रखिएगा वैमनस्य और व्यक्तिक निर्व्यक्तिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप कंफ्यूज हो सकते हैं। मतलब विपदा क्या हो जाएगा, संपदा, ठीक है, विपदा का क्या हो जाएगा, संपदा। विक्रय, क्रय, विसर्जन, आवाहन, ठीक है। पहले हम जैसे अभी दुर्गा विसर्जन हुआ, गणेश विसर्जन हुआ, उससे पहले क्या करते हैं, उनका आवाहन करते हैं, मतलब उनका बुलाते हैं, स्तुति करते हैं, ठीक है, तो यही हो जाएगा आवाहन और उसका अपोजिट है विसर्जन, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, बाकी का अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। Thank you.